तो क्या हाल है आप सभी के? उम्मीद करते हैं सब बढ़िया होंगे, सब मौज काट रहे होंगे। तो देखिए आज करेंगे दोस्ती के बारे में बातचीत। उम्मीद करता हूँ कि आपके दोस्त होंगे, कोई अच्छे होंगे, कोई बुरे भी होंगे, किसी के साथ आप हैंग आउट करते होंगे, किसी के साथ पार्टी कर सकते होंगे, या फिर किसी के साथ आप अपनी फीलिंग्स जो है वो शेयर करते होंगे। तो बहरहाल हर किसी की ज़िंदगी में कोई ना कोई दोस्त तो होता ही है। लेकिन जब बात आती है सच्चे और फर्जी दोस्तों की, तो तब अगर आप मुसीबत में पड़े हो तो तब आपको पता चलता है कि आपका सच्चा दोस्त कौन है और फर्जी दोस्त कौन है। और ठीक यही बात हो रही है आज यूक्रेन के साथ, क्योंकि देखा जाए तो ऊपर ऊपर से तो बहुत सारे देश कह रहे हैं कि भाई हम आपके दोस्त हैं, हम तुम्हारे लिए ये कर देंगे, वो कर देंगे, हम तुम्हारे लिए ऐसा कर देंगे, वैसा कर देंगे, बस ऊपर ऊपर ही कर रहे हैं। जबकि यहाँ पर अब तीन देशों ने यूक्रेन से आने वाले जो ग्रेन्स है और जो दूसरे फ्रूट प्रोडक्ट है उनको बैन कर दिया, यानी कि अब इनका जो मार्केट है उनके लिए क्लोज़ हो गया यूक्रेन के लिए। और ना सिर्फ ये तीन देश बल्कि दो और देश यहाँ पर यूक्रेन से आने वाले फूड प्रोडक्ट और जो ग्रेन्स है उसको बैन करने वाले हैं। तो आज इसके बारे में पूरी डिटेल के साथ बात करते हैं कि मसला क्या है, ये क्यों ये देश यहाँ पर यूक्रेन के जो ग्रेन है और फूड प्रोडक्ट है उसको बैन कर रहे हैं, और क्या इस चीज़ से जो यूरोप का जो अलायंस है वो टूटने वाला है। आज इसके बारे में पूरी डिटेल के साथ बात कर रहे हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो ना तो चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर कर देना, वीडियो को चाहे लाइक करो या डिसलाइक करो, लेकिन चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर कर देना। तो चलिए वीडियो का आगाज़ करते हैं। तो बात करते हैं मामला क्या और हम इसके बारे में क्यों बात करें। तो देखिए हर किसी के जीवन में यार दोस्त तो होते ही हैं जिनके साथ वो हैंग आउट कर सकते हैं, घूमते हैं और बातें करते हैं और अपने दिलों की बात शेयर करते हैं। ये सब तो नॉर्मल है और हर किसी के जीवन में ऐसा ही होता है। लेकिन हमारे जीवन में ज़्यादातर दोस्त ऐसे होते हैं कि अगर आप खुश हो तो आपकी खुशी में शामिल हो जाएंगे, लेकिन अगर आपको कहीं पर दिक्कत आ गई या कोई परेशानी आ गई तो तब ये दोस्त भाग जाएंगे और कोई आपकी मदद नहीं करेगा। दोस्ती की असली परीक्षा मुसीबत में होती है और तब पता चलता है कि आपके साथ कौन है और आपके साथ कौन नहीं है, कौन फर्जी है और कौन सच्चा है। ऐसा ही कुछ आजकल यूक्रेन के साथ हो रहा है। यूक्रेन को यूरोप के जो बाकी के जो देश हैं वो ऊपर ऊपर से बोलते हैं कि यूक्रेन हमारा भाई है और हम यूक्रेन को बचाने के लिए कुछ भी कर सकते हैं। लेकिन अब इन्हीं यूरोपियन देशों ने यूक्रेन से आ रहे फूड एंड एग्रीकल्चर प्रोडक्ट को ही बैन करा कर दिया है कि हमें यूक्रेन से खाने का कोई भी सामान नहीं चाहिए। अब तक तीन देशों ने यूक्रेन के खाने पीने के सामान पर बैन लगाया है, जिसमें पोलैंड है, हंगरी है और स्लोवाकिया है। आप देख सकते हैं फ्रांस 24 का आर्टिकल है, Slovakia bans import of Ukrainian grains after Poland and Hungary, यानी कि पोलैंड और हंगरी के बाद अब स्लोवाकिया ने भी यूक्रेन से आने वाले ग्रेन्स के इंपोर्ट पर बैन लगा दिया है। 17 अप्रैल का यह आर्टिकल है। और इसी के साथ ही यहाँ पर अनादोलू जो टर्की की मीडिया एजेंसी है, Slovakia ban food import from Ukraine joining Poland and Hungary, यानी कि पोलैंड और हंगरी को ज्वाइन करते हुए स्लोवाकिया ने यहाँ पर जो फूड है उसका जो इंपोर्ट है यूक्रेन से आता था उसको बैन कर दिया है। ये भी 17 अप्रैल का ये आर्टिकल है। और इस चीज़ को देखते हुए जो ईयू है उसने यहाँ पर इन्वेस्टिगेट कर दिया कि भाई तीन कंपनियों ने यहाँ पर यूक्रेन के जो ग्रेन है उसके इंपोर्ट को बैन क्यों लगा दिया कि भाई ये सब सही नहीं है। यहाँ पर जो है ना इन्वेस्टिगेशन होगी कि इसके पीछे क्या वजह है। तो आप देख सकते हैं कि यूक्रेन के तीन खास दोस्तों ने, ईयू के दोस्तों ने यूक्रेन का साथ छोड़ दिया है। लेकिन सवाल ये आता है कि इन तीनों देशों ने बैन क्यों लगाया है। तो देखिए ये बैन क्यों लगाया गया है, इसको जानने के लिए एक साल हमें पीछे जाना होगा। 24 फरवरी 2022 को रूस ने यूक्रेन पर हमला कर दिया था और यूक्रेन के एक बड़े हिस्से पर कब्जा कर लिया था।
वैसे देखा जाए तो यूक्रेन को bread basket of the world भी कहते हैं, क्योंकि देखा जाए तो यूक्रेन बहुत सारे एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट के प्रोडक्शन में काफ़ी ज़्यादा आगे है। जैसे कि अगर मैं जैसे अगर मैं सनफ्लावर ऑयल की बात करूँ तो पूरी दुनिया का जो सनफ्लावर ऑयल का प्रोडक्शन है उसमें यूक्रेन 50 परसेंट कॉन्ट्रीब्यूट करता है, यानी कि जितना पूरी दुनिया में सनफ्लावर ऑयल का एक्सपोर्ट होता है उसमें से आधा तो सिर्फ यूक्रेन से ही एक्सपोर्ट होता है। और इसके अलावा यूक्रेन तीन अनाजों के प्रोडक्शन में उसके एक्सपोर्ट में भी बहुत ज़्यादा आगे, जैसे कि बार्ली यानी कि जौ के एक्सपोर्ट में यूक्रेन का शेयर अट्ठारह परसेंट है, मक्के के एक्सपोर्ट में यूक्रेन का शेयर सोलह परसेंट है, तो वहीं दुनिया के सबसे इंपॉर्टेंट अनाज गेहूं के एक्सपोर्ट में यूक्रेन का जो शेयर है वो बारह परसेंट है। तो इतना ज़्यादा एक्सपोर्ट की वजह से यूक्रेन को दुनिया का ब्रेड बास्केट ऑफ भी कहते हैं। और यूक्रेन इनका एक्सपोर्ट अफ्रीका और मिडिल ईस्ट के देशों में करता है, क्योंकि मिडिल ईस्ट और अफ्रीका में ऐसे फार्म होते नहीं है जहाँ पर गेहूँ या दूसरे अनाज पैदा किया जा सके, तो यूक्रेन इन देशों को अपना अनाज सप्लाई करता था। अब देखिए 24 फरवरी 2022 तक तो सब कुछ ठीक था, लेकिन 24 फरवरी 2022 को रूस ने यूक्रेन पर हमला कर दिया, जिससे रूस के जितने भी पोर्ट थे जहां से इन अनाजों को एक्सपोर्ट किया जाता था उन सबको बंद कर दिया गया। और इस चीज़ से जब अनाज उनके डेस्टिनेशन पर नहीं पहुंचे तो तब वहां पर फूड की कमी हो गई और अनाजों की कीमत आसमान छूने लगी। तो वहीं यूक्रेन अपने अनाजों को ब्लॉकेड की वजह से एक्सपोर्ट नहीं कर पा रहा था। वो कैसे कर पाएगा भाई, क्योंकि आसपास जो BlackSea का जो एरिया है यूक्रेन की तरफ का, उसके आसपास तो रशिया के सिर्फ घूम रहे हैं, तो वो अगर कोई से सामान निकालने के लिए जाएगा तो वहाँ पर वो अटैक कर देता था। तो इस वजह से यहाँ पर शिप के ज़रिए कुछ भी एक्सपोर्ट नहीं किया जा रहा था, यानी कि पूरा पूरा ब्लॉकेड लग गया था, एक्सपोर्ट हो ही नहीं पा रहा था। और इन जो मिडिल ईस्ट में या फिर अफ्रीका के देशों में वो जाना था वो वहाँ पे गया नहीं, तो इस वजह से वहाँ पर अनाजों की कमी हो गई और इस वजह से हमें फूड शॉर्टेज देखने को मिली, इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए और अपने अनाजों को सड़ने से बचाने के लिए यूक्रेन ने अपने अनाजों को काफ़ी ज़्यादा सस्ते में ऑफ़र कर दिया कि हम तुम्हें तीस परसेंट का डिस्काउंट दे देंगे, हम तुम्हें चालीस परसेंट का डिस्काउंट दे देंगे और हम तुम्हें पचास परसेंट तक का डिस्काउंट दे देंगे। तो इस तरह अपने अनाजों को सड़ने से बचाने के लिए यूक्रेन ने उन्हें सस्ते में ही एक्सपोर्ट करना शुरू कर दिया, ताकि स्टोरेज की समस्या ना रहे और एक्सपोर्ट भी बराबर चलता रहे। लेकिन जितनी कीमत पर यूक्रेन अपना अनाज एक्सपोर्ट कर रहा था, ये कीमत European Union के जो बाकी के जो देश हैं वहाँ पर पैदा होने वाले अनाजों से बहुत ही ज़्यादा कम थी। लेकिन फिर भी ईयू ने यहाँ पर यूक्रेन के वॉर और यूक्रेन की मजबूरी को देखते हुए यूक्रेन के अनाजों पर से जो ड्यूटी थी वो ही हटा दी, क्योंकि अब देखा जाए तो जो यूक्रेन है वो ना तो नेटो में शामिल है और ना ही ईयू में शामिल है। तो इस वजह से यहाँ पर यूक्रेन को एक्सपोर्ट करने के लिए ड्यूटी देनी पड़ती थी कि भाई अगर आपको ईयू में सामान भेजना है तो आपको ड्यूटी चुकानी होगी। तो इस वजह से यूक्रेन के वॉर को देखते हुए यहाँ पर ईयू ने वो ड्यूटी हटा दी, जिससे यूक्रेन का अनाज और ज़्यादा सस्ता हो गया। और इस अनाज को यूक्रेन समंदर के रास्ते एक्सपोर्ट नहीं कर पा रहा था, तो यूक्रेन इसे ज़मीनी रास्ते से और अपनी सीमा से लगते दूसरे यूरोपीय देशों के जरिए एक्सपोर्ट करने लगा। अब देखते ही देखते पोलैंड, स्लोवाकिया और हंगरी जैसे देशों में यूक्रेन का अनाज भर भर कर आने लगा। लेकिन यूक्रेन और रूस के बीच वार होने से यूक्रेन के सामने लॉजिस्टिक्स की प्रॉब्लम आ रही थी।
अब लॉजिस्टिक्स में प्रॉब्लम आने के कारण ये अनाज पोलैंड, स्लोवाकिया और हंगरी जैसे देशों में भर भर कर आने लगा और इन अनाजों से मंडियाँ और स्टोर्स पूरी तरह से भर गए। लेकिन इनकी डिमांड तो कांस्टेंट ही थी। तो ऐसे में यहाँ पर अर्थशास्त्र का नियम ये कहता है कि अगर किसी सामान की सप्लाई बढ़ा दोगे लेकिन उसकी डिमांड कम या कांस्टेंट ही रहेगी तो तब सामान की जो कीमत है वो गिर जाएगी। ठीक ऐसा ही इन तीनों देशों में हुआ। यहाँ पर इन तीनों देशों में यूक्रेन के अनाज भर भर कर आने लगे और आने से इन देशों में अनाजों की जो कीमत थी वो क्रैश कर गई और इस चीज़ से इन देशों के किसानों को बहुत ही तगड़ा नुकसान होने लगा। और इस ग्रेन ग्लट यानी कि अनाजों की ओवर सप्लाई होने से अनाजों की जो कीमत थी वो कम हुई और उससे पोलैंड के किसानों को काफ़ी ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ा। और पोलैंड में ज़्यादा इंडस्ट्री नहीं है और ना ही कोई डिफेंस की इंडस्ट्री है। पोलैंड में किसानी ही सबसे ज़्यादा की जाती है और पोलैंड में किसान काफ़ी बड़े नंबर में है। तो जब यूक्रेन के राष्ट्रपति जेलेंस्की पोलैंड आए थे तो तब पोलैंड के किसान पोलैंड की सड़कों पर उतर आए और बहुत ही तगड़े प्रोटेस्ट करने लगे। और इतना ही नहीं, पोलैंड के किसानों ने 12 अप्रैल को उस रेलवे लाइन को ब्लॉक करने की कोशिश भी की जिस रेलवे लाइन से यूक्रेन के अनाज पोलैंड आ रहे थे, लेकिन पुलिस ने यहाँ पर ऐसा होने नहीं दिया। और ये किसान पोलैंड के एग्रीकल्चर मिनिस्टर से उसका रिज़ाइन भी मांग रहे हैं कि भाई अब तुम्हें जो है ना रिज़ाइन कर देना चाहिए, हम तुम्हें अब तुम्हारी ज़रूरत नहीं है हमें। तो हालात पोलैंड के बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो गए और ऐसा ही हालात बाकी के दूसरे देशों में भी हो रहे थे। और पोलैंड में इसी साल चुनाव भी हो रहे हैं और अभी जिस पार्टी की सरकार है पोलैंड में तो उस पार्टी को ओपिनियन पोल में मेजोरिटी मिलती नहीं दिखाई दे रही है। तो ये मामला पोलैंड की सरकार का एक सिरदर्द पर भी बन गया है और पॉलिटिक्स के ऊपर भी बात आ रही है। तो ऐसे में यहाँ पर अपने किसानों को बचाने के लिए ईयू के तीन देशों ने यहाँ पर यूक्रेन के अनाज पर बैन लगा दिया और ना सिर्फ अनाजों पर बैन लगाया है बल्कि यूक्रेन से चीनी, अंडे, मीट, दूध, फल, सब्जी और दूसरे डेयरी प्रोडक्ट पर भी बैन लगा दिया है। और ना सिर्फ पोलैंड, स्लोवाकिया और हंगरी ने ही यूक्रेन के सामानों पर बैन लगाया, बल्कि इस लिस्ट में दो और देश हैं जो यूक्रेन के सस्ते अनाजों से परेशान हैं। पोलैंड, स्लोवाकिया और हंगरी तो है ही, लेकिन साथ में बुल्गारिया और CzeckRepublic ने भी यहाँ पर ईयू से ये बोला है कि यूक्रेन से आ रहे अनाजों और Food Products को लेकर अर्जेंसी दिखाए कि भाई कोई ना कोई सा एक्शन लो। इन पांचों देशों ने ईयू को साफ साफ बोल दिया है कि यूक्रेन से आने वाले अनाज और दूसरे प्रोडक्ट से मार्केट में जो डिस्ट्रप्शन आया है उसको हम अपने पर भार नहीं पड़ने देंगे और अपने किसानों का नुकसान नहीं होने देंगे। बुल्गारिया तो यहाँ पर यूक्रेन के प्रोडक्ट पर इन तीनों देशों की तरह बैन लगाने वाला है, जबकि CzeckRepublic ने कहा है कि अभी उसका ऐसा कोई प्लान नहीं है। और यूक्रेन के प्रोडक्ट पर इस तरह बैन लगाए जाने से ईयू बहुत ही ज़्यादा गुस्से में आ गया और बोला है कि जो भी हुआ है बहुत ही ज़्यादा गलत हुआ है और हमें ये मंजूर नहीं है। और ईयू ने तो पिछले महीने इसी चीज़ को देखते हुए जो सेंट्रल यूरोपियन देश है जैसे कि पोलैंड, स्लोवाकिया, हंगरी, तो इन देशों को कंपनसेट करने के लिए यहाँ पर फंडिंग भी की थी, लेकिन किसानों ने भी सीधा सीधा बोल दिया कि हमारे लिए फंडिंग काफ़ी नहीं है और हमें ये मंजूर भी नहीं है। तो इस तरह से बैन लगाने के ऊपर यूक्रेन को भी गुस्सा आ गया कि ये सब ठीक नहीं है और इससे बायलैटरल एग्रीमेंट ख़राब हो रहे हैं और टूट रहे हैं। तो यहाँ पर ऐसा देखकर लग रहा है कि अब यूरोपियन देशों का जो अलायंस है वो टूटने वाला है।
तो देखिए, यूक्रेन वॉर को काफ़ी ज़्यादा लंबे समय हो गया है और ये वॉर अभी भी पूरी इंटेंसिटी से लड़ा जा रहा है और इस वॉर के कारण यूक्रेन के लाखों रिफ्यूजी इन सेंट्रल यूरोपियन देशों में रह रहे हैं और बाकी के यूरोप के दूसरे देशों में भी रह रहे हैं, जिससे इन देशों के रिसोर्स पर रिसोर्सेज पर दबाव बढ़ रहा है। और, और कौन ऐसा देश है जो दूसरे देशों को नागरिकों को पालेगा और उसके अलावा इनको फाइनेंशियल मदद भी देगा। यूक्रेन के मामले में भी ऐसा ही हो रहा है। यूरोप के देशों में इस समय लगातार क्राइसिस आ रही है, कभी फाइनेंशियल क्राइसिस आ जाती है तो कभी एनर्जी क्राइसिस आ जाती है, कभी फ्रांस में प्रोटेस्ट होते हैं तो कभी पोलैंड में, तो कभी यूके में, तो कभी किसी ईस्टर्न यूरोपियन देशों में, कभी किसी दूसरे यूरोपियन देश में। तो यहाँ पर ये देश कभी ना कभी तो अपना गुस्सा जाहिर ही करेंगे। तो इस तरह से एक्शन लेने से ये देश अपनी जनता को भी शांत कर रहे हैं और यूक्रेन को हथियारों से मदद भी दे रहे हैं। अभी ये तो नहीं कहूँगा कि यूरोपियन अलायंस टूट गया है, लेकिन इतना ज़रूर कहूँगा कि यूरोपियन अलायंस में क्रैक ज़रूर आ गया है और ये आने वाले भविष्य में टूट भी सकता है। आई होप आपको सारी बातें समझ में आ गई होगी। अगर वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, अगर ना पसंद आए तो डिसलाइक कर देना, लेकिन चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। आपके एक सब्सक्रिप्शन से हमें आगे कंटेंट बनाने की हिम्मत मिलती है। Thank you for watching. I really appreciate your precious time. God bless you all. Now signing off.